BSF के अतिरिक्त महानिदेशक सुरेंद्र पवार ने सोमवार को कहा कि उत्तर कश्मीरी के कुपवाड़ा जिले के माछल इलाके में ऑपरेशन अभी भी जारी है। पिछले साल 140 की तुलना में इस साल केवल 25 से 30 आतंकवादी इस तरफ घुसपैठ करने में कामयाब रहे हैं। श्रीनगर के बीएसएफ मुख्यालय में शहीद हुए कांस्टेबल की पुष्पांजलि समारोह में उन्होंने ये बात कही। आपको बता दें कि एडीजी बीएसएफ ने कहा कि सुबह 1 बजे शनिवार को बीएसएफ के लोगों ने माछल सेक्टर में 3 आतंकवादियों को देखा था, जिसके बाद एक टीम बीएसएफ ने 2 कांस्टेबल, कांस्टेबल सुधीर कुमार और कांस्टेबल अब्दुल के नेतृत्व में उग्रवादियों को चुनौती दी, जिसमें एक आतंकवादी ने कांस्टेबल सुधीर पर गोलीबारी की, जिससे वो बुरी तरह घायल हो गए। सुबह 4:30 बजे तक मुठभेड़ जारी रही। पवार ने बताया कि घायल बीएसएफ कांस्टेबल ने दम तोड़ दिया। आपको बता दें कि रविवार को सुबह सेना के साथ एक ऑपरेशन शुरू हुआ था, जिसमें 2 आतंकवादी मारे गए। एडीजी बीएसएफ ने बताया कि दोनों तरफ से हुई गोलीबारी में सेना के कप्तान आशुतोष कुमार और 2 सैनिक शहीद हो गए। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि घुसपैठ के बारे में बीएसएफ के पास पहले से ही एक इनपुट था। तो वहीं इस साल घुसपैठ की स्थिति की बात की जाए तो इस साल केवल 25 से 3 आतंकवादी घुसपैठ करने में कामयाब हुए हैं, जबकि पिछले साल 135 से 140 आतंकवादी घुसपैठ करने में कामयाब हुए थे। माछिल में आतंकवादियों की घुसपैठ की एक बड़ी कोशिश थी, जिसे सतर्क सैनिकों ने नाकाम कर दिया। उन्होंने बताया कि माछिल में ऑपरेशन अभी भी जारी है, जिससे क्षेत्र के किसी अन्य इलाकों में आतंकवादी की मौजूदगी का पता लगाया जा सके और इलाके में सफाई और मॉपिंग का ऑपरेशन अभी भी इसीलिए किया जा रहा है। न्यूज़ प्लस के लिए जम्मू कश्मीर से फिरदौस अहमद की रिपोर्ट।
करीबन 15 दिन से पहले हमारे पास इनपुट था कि कुछ मिलिटेंट्स इन्फिल्ट्रेट करने की कोशिश करेंगे, तो हमारी अम्बुश कम पेट्रोलिंग पार्टी उस एरिया को रात को पेट्रोल करती थी। तो उस दिन रात को करीबन हमारे 1 बजे के आसपास जब ये पेट्रोलिंग पार्टी जारी थी तो उसमें एक इंचार्ज थे सब इंस्पेक्टर और दो उनके साथ थे, ये हमारे कांस्टेबल सुधीर सरकार और हेड कांस्टेबल अब्दुल्ला। तो जब ये जा रहे थे उन्होंने रात के अंधेरे में थोड़ा शेडो देखा, इन्होंने चैलेंज किया, तो चैलेंज करने पे उधर से फायरिंग आई और इन्होंने रिटेलिएट किया। तो हमारे जो कांस्टेबल सुदीप सरकार थे वो सबसे आगे थे, तो वो जो उनके 5-10 के कदम पे दूरी पे एक मिलिटेंट ने वहीं पे उस पर अटैक किया और उसमें इंजर हो गया था। इन्होंने बहादुरी से लड़ाई की और वहाँ पे उसी वक्त एक मिलिटेंट को गिरा दिया। क्योंकि वहाँ गड्ढे वगैरह थे, अंधेरा था, तो बाकी दो लोग, क्योंकि उन्होंने 3 लोगों की शेडो देखी थी, उसमें 2 लोग भागने के उस वक्त कामयाब हो गए। फिर आर्मी को अलर्ट किया गया, बाकी हमारे जो पोस्ट हैं बीएसएफ की उनको अलर्ट किया गया और फिर उन्होंने मॉर्निंग ये उनकी कंटिन्यूस फायरिंग करीबन सुबह 4:30 तक चली। जब थोड़ा दिन निकलने के बाद देखा तो सुदीप सरकार जो है शहीद शहीद हो गए थे, उनको काफ़ी गोलियां लगी थी। उसके बाद मॉर्निंग में ये ज्वाइंट ऑपरेशन सर्च ऑपरेशन किया और उसके बाद वहाँ पे 2 मिलिटेंट और गिराए और इसमें हमारे आर्मी के कैप्टन जो आप सभी जानते हैं आशुतोष कुमार जी और 2 जवान शहीद हो गए।
तो अभी क्या हालात है वहाँ पे, जो ऑपरेशन अभी चल रहा है या अभी
अभी कॉल्ड ऑफ किया गया कि चल रहा है सर?
अभी वो चलता रहेगा, मतलब थोड़ा सा, क्योंकि अभी भी डाउट है, थोड़ा डिस्टेंस वहाँ ना अनइवन ग्राउंड है, तो पूरा जब तक सैनिटाइज नहीं कर देंगे उस एरिया को, वो कंप्लीट करने में थोड़ा टाइम।
किसी को जिंदा भी।
सर, जिस तरीके से लगातार कोशिशें की जा रही है मिलिटेंटों को वैली में धकेलने के लिए, अभी मौसम सरमा का भी मौसम शुरू हुआ है, बर्फबारी भी होनी शुरू हो गई है। कितने मिलिटेंट्स हो सकते हैं लॉन्चिंग पैड्स पे जो अटेम्प्ट कर सकते हैं वैली में घुस जाने के लिए?
जो हमारी इंटेलिजेंस सोर्स के पता लगता है करीबन 250-300 करीब मिलिटेंट हैं, बट इस साल जो है थोड़ा उनका इन्फिल्ट्रेशन कम हुआ कंपेरेटिवली लास्ट। इस बार तक जो हमारी खबर है वो 24-25 ही कर पाए हैं, पिछले साल 135-40 के करीब थे।
लेटेस्ट खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।